आप देख रहे हैं जून 2017 का सोशल साइंस का टेंथ क्लास का क्वेश्चन पेपर MPSOS का ओपन स्कूल का। चलिए देखते हैं इसमें कौन कौन से क्वेश्चन आए थे इंपॉर्टेंट। अभी आपके जो एग्ज़ाम होंगे अगर उनका सॉल्यूशन चाहिए तो आप अपना क्वेश्चन पेपर हमारे WhatsApp number eight four six nine zero double two five six eight पे साफ साफ फोटो खींच कर भेज दें। उसका सॉल्यूशन हम तुरंत आपके पास पहुंचा देंगे वीडियो के थ्रू। वीडियो देखने के बाद में आप सॉल्यूशन को देखने के बाद में ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने नंबर आए हैं कमेंट सेक्शन में। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है, सिंधु सरस्वती डैश के साथ विदेशी व्यापार करते थे, किसके साथ करते थे ये आपको बताना है। वैदिक युग में आर्य समाज में स्त्रियों का खाली स्थान किया जाता था, सम्मान किया जाता था या आदर किया जाता था, ये आपको बताना है। उसके बाद में तीसरा है आपका, पर्वतों के आर पार जाने वाले प्राकृतिक मार्ग को खालिस्तान कहते हैं और पोंगल तमिलनाडु में खालिस्तान ऋतु में मनाया जाता है। इसमें से काफ़ी क्वेश्चंस हैं बार बार रिपीट हुए हैं। India ranks dash in production of sugar in the world, कौन से रैंक पे है ये आपको बताना है। इसके बाद में सही जोड़ियाँ बनानी है, ए बी तो को मैच कर देना है, आराम से इसको देख ले। आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे इस बार, तो ज़रूर देखें इन सभी पेपर्स को। 2016, 17, 18, 19 के दिसंबर और जून के एग्जाम पेपर्स डाल दिए गए हैं, अगर इनको नहीं देखा तो आप बाद में पछताना मत, ज़रूर देखें इनको, देखने से आपको बहुत फ़ायदा होगा। Seventy to eighty percent question इसी में से आएंगे। प्रश्न संख्या तीन जो है, how many fundamental rights are given to an Indian citizens, आपको बताना है। दूसरा है, who is actual head of the executive of the state, which is the place of India in the world with respect to population. इसके बाद में आपको बताना है which sector of economy is known as industrial sector. पांचवा है, what are the two industrial based on animals in India. अब सही विकल्प चुनने हैं आपको। एमसीक्यूज क्वेश्चंस जो हैं ये आए हुए हैं। तो दूरबीन का विकास किसने किया था ये आपको बताना है, यानी कि who developed the first telescope. इसके बाद में आपका जो नेक्स्ट है गैलीलियो मेरे हिसाब से आना चाहिए ऑप्शन में, बाकी आप देख लेना। Where did the industrial revolution begin, कहाँ पे ये हुआ था। तो इसके बाद में आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है जो पारसियों की धार्मिक पुस्तक को खालिस्तान कहते हैं, क्या कहते हैं ये बताना है आपको। चौथा क्वेश्चन है, the founder of Arya Samaj कौन थे? राजा राम मोहन राय या दयानंद सरस्वती या ज्योतिबा फुले या महा ये महादेव गोविंद रानडे थे, कौन थे इनमें से आपको बताना है। जहाँ तक है राजा राम मोहन राय थे। इसके बाद मीर जाफर कहाँ का नवाब था ये आपको बताना है, इसके ऑप्शंस आपके सामने हैं। इसके बाद में सत्य असत्य की जांच करनी है, ट्रू एंड फॉल्स दिए गए हैं। The tenure of panchayat in seven years, क्या ये सही होता है? पंचायत का कार्यकाल सात वर्षों का होता है। Population explosion result in shortage of resources, क्या जनसंख्या विस्फोट से साधनों की कमी हो जाती है? बिल्कुल सही बात है। The Britishers came to India as travellers, क्या भारत में पर्यटक बन के आए थे?
और Syed Ahmad Khan was oppose the oppose to the education of women, women का मतलब विरोध किया था। और soil is a living material, क्या मृदा एक सजीव पदार्थ है या निर्जीव पदार्थ है, आपको पता होना चाहिए। सेक्शन बी की बात करें, which was the first metal used by human beings, कौन सा धातु उपयोग किया था इन्होंने, <coughs> सॉरी। और ऑप्शन में write the name of two important city states in Greece. उसके बाद में which longitude has been selected as the standard meridian of India. और ऑप्शन में which two parts has the peninsular plateau have been divided into. इसके बाद में कूका जो है, by whom was the Kuka movement originally founded, ये आपको बताना है। अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके हर एग्जाम पेपर में, तो उनको ज़रूर पढ़िए, आपके अच्छे एग्जाम पेपर तैयार हो जाएंगे। When and where was Indian National Congress founded, ये आपको बताना है। कभी कभी ये पूछा जाता है by whom Indian National Congress founded. और नौवां क्वेश्चन है who appoints the council of minister, और ऑप्शन में by whom the decisions of council of ministers communicated to the president. उसके बाद में रोम साम्राज्य कब और क्यों विभाजित हुआ, ये बता देना है। और ऑप्शन में मध्यकालीन भारतीय अर्थव्यवस्था की दो विशेषताएं लिख देनी है। ग्यारहवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है प्रदूषण के मानव जीवन पर तीन प्रभाव लिख देने हैं। और ऑप्शन में आया है व्हाट इज इकोसिस्टम। उसके बाद में बारहवां क्वेश्चन है write three characteristics of tropical evergreen forests. और ऑप्शन में है write three characteristics of green revolution, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तेरहवां क्वेश्चन है अंग्रेजी को सरकारी भाषा कब माना गया, ये आपको बताना है। इसके बाद में आपका जो और ऑप्शन है when and by whom was Bengal partitioned, ये किसके द्वारा विभाजित किया और कब किया गया, ये आपको बताना है। चौदहवां क्वेश्चन है write any three qualities of good citizen. और ऑप्शन में है what is right to equality. Sorry. पंद्रहवां क्वेश्चन है साम्राज्यवाद के चार प्रभाव लिखने हैं आपको। और ऑप्शन में है राष्ट्र संघ की स्थापना के चार उद्देश्य बताने हैं। सोलहवां क्वेश्चन है पूर्वी तटीय मैदान एवं पश्चिमी तटीय मैदान में अंतर बता देना है। ग्रीष्म ऋतु की चार विशेषताएं आपको बता देनी है। भारत की जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करने वाले चार कारक कौन कौन से हैं वो बता देना है। और जनगणना अभियान क्या होता है ये आपको बता देना है, ठीक है। इसके बाद में अठारहवां क्वेश्चन है स्वदेशी का तथा बहिष्कार का क्या अर्थ है ये आपको बताना है। उसके बाद में write the main aim of home rule movement, ये क्या होता है ये आपको बताना है। उन्नीसवां है what four characteristics parliamentary form of government. और है आपका व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशन। नेक्स्ट है आपका व्हाट इज इलेक्शन। नेक्स्ट है आपका write four function of prime minister, कभी कभी ये दूसरे का भी पूछ लेता है। इसके बाद में आपका इक्कीसवां है write four causes of water pollution, कभी एयर पोल्यूशन का पूछता है, कभी नॉइज़ पोल्यूशन का पूछता है। जनरली वाटर और आपका एयर पोल्यूशन ही आता है maximum. What is human resources. बाईसवां है write five characteristics of Gupta age. और ऑप्शन में है व्हाट वाज अमेरिकन रिवोल्यूशन।
तेईसवा है write five measures to prevent soil erosion, ये बार बार क्वेश्चन आ रहा है। और ऑप्शन में है what are geographical requirement for the rice production, कभी कभी पूछता है कॉटन प्रोडक्शन के लिए। Write five differences between rural and urban social culture, और ऑप्शन में है name some different dances form in India. और पच्चीसवां क्वेश्चन है भारत के मानचित्र में आपको बताना है, तो इसमें कर्क रेखा और डगबोई, बॉम्बे हाई जो है आपका गिर राष्ट्रीय उद्यान और छोटा नागपुर का पठार, बार बार छोटा नागपुर का पठार आता ही रहता है। इसके बाद में जो आपका और पार्ट है इसको देख लीजिए, तो इसमें पूछा गया है आपसे बंगाल की खाड़ी, मरुस्थलीय मिट्टी, कांजीरंगा गेहूं का उत्पादक क्षेत्र और विशाखापत्तनम। तो इस तरह से आपके ये एग्जाम के क्वेश्चन में बार बार जो है मैप के क्वेश्चन लगभग लगभग सेम आते हैं, कुछ कुछ चीज़ें चेंज होती है। तो ज़रूर आपके साथ जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं वो सारे देखिए, तो आपको सब कुछ अच्छा लगेगा और अच्छा एग्जाम होगा। छब्बीसवां है how parliament keeps control over executive, और ऑप्शन में है what are qualifications required to be member of Lok Sabha. तो ये था आपका क्वेश्चन पेपर। वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए, चैनल को ट्वेल्थ क्लास के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी इन्फॉर्मेशन न्यूज़ अगर आपको चाहिए, इंपॉर्टेंट न्यूज़ अगर आपका क्लास से रिलेटेड, आपके बोर्ड से रिलेटेड है तो वो भी हम डालते हैं, तो उसके लिए भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिनकी इसकी रिक्वायरमेंट है।